Hello friends, welcome to my YouTube channel. और आज की इस वीडियो में मैं आप सबको बताने वाली हूँ फोर टक्स में आप पेड किस तरह से लगा सकते हो। ये हमारा पेड है, ठीक है? तो इसको मैं आपको लगाना बताने वाली हूँ इस वीडियो में। तो ये आपको हर साइज़ में मिल जाता है तो आप अपने बस्ट के हिसाब से लीजिएगा। जितनी आपकी बस्ट साइज़ है उसके हिसाब से आप लीजिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो यहाँ पे मैंने मेन फैब्रिक की भी कटिंग कर ली है, इसको साइड में रखेंगे और अपने पेट को भी हम लोग साइड में रखेंगे। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे जो हमारी अस्तर का पार्ट है उसमें हम लोग टक्स यानी डार्ट लगा लेंगे। यहाँ पे मैंने मार्किंग कर लिया है, आप लोग देख सकते हो। तो हम अपनी मार्किंग इस तरह से सबको और डार्ट लगाना तो अच्छे से आता ही होगा। डार्ट किस तरह से लगाना है सबको पता है। तो यहाँ पे मैं हाफ़ इंच की डार्ट लगा रही हूँ, जितना आप अपने अनुसार लीजिए, ठीक है। और यहाँ पे आप, मैं आपको यहाँ पे और एक चीज़ बता देती हूँ। अगर आप चाहते हो कि आपकी डार्ट में ज़्यादा फिनिशिंग आए तो आप यहाँ से इस साइड से जो स्टिचिंग हम ऊपर गया है हमारी स्टिचिंग, वहाँ पे हम लोग स्टिचिंग नहीं लगाएँगे, बल्कि हम यहाँ पे साइड से स्टिचिंग होते हुए इधर आएँगे, ठीक है। इस तरह से। इससे क्या होता है फ्रेंड्स कि आपकी जो फिनिशिंग है डार्ट की वो अच्छी आती है, ठीक है। इसी तरह से हम और हमारे जो तीन डार्ट्स बचे हैं वो भी हम लोग इसी तरह से स्टिच कर लेंगे, यानी डार्ट लगा लेंगे। फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है मैंने चारों डार्ट लगा लिया है, सेंटर डार्ट सब डार्ट लगा लिया है। और आप लोग देख सकते हो कि मैंने यहाँ से सिर्फ़ एक ही स्टिचिंग लिया है और दूसरी बार जब नीचे आई स्टिचिंग को तो यहाँ से मैंने साइड से स्टिचिंग लगा दिया, ठीक है। इससे आपकी फिनिशिंग अच्छी आएगी, तो इसके लिए मैंने इस तरह से किया। और ये डार्ट हमारी एक साइड कंप्लीट हो चुकी है, दूसरी साइड पे भी हम लोग उसी तरह से डार्ट लगाएँगे। तो अस्तर के दोनों पार्ट्स में मैंने डार्ट लगा दिया है। डार्ट लगाने का तरीका सबको पता है, इसीलिए मैंने डार्ट लगाने का तरीका डिटेल्स में नहीं दिखाया। तो अब मैं इसको, इसमें आपको पेट लगाना बता देती हूँ कि किस तरह से आपको पेट लगाना है, ठीक है। सबसे पहले इस पेट को, ये सीधा है अभी, तो हम लोग इसको इस तरह से कर लेते हैं। ये उल्टा साइड है, ठीक है। इस पे हम लोग सेंटर हमारी जो मार्किंग होगी वो हम लोग कर लेंगे यहाँ पे।
दोनों पार्ट्स में आपको उसी तरह से करना है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि हमारा जो बर्स्ट पॉइंट है वो यहाँ पे मैंने मार्किंग करके रखा हुआ था। तो ये इस साइड भी आपको दिखेगा। तो इस तरह से आप यहाँ पे मार्किंग कर लीजिए, क्योंकि हमें सेंटर टू सेंटर को मिलाना होगा इस तरह से। मैंने बेड को उल्टा कर लिया और इसमें निशान भी लगा लिया है। अब इस साइड, उल्टा साइड को हम लोग यहाँ पे इस तरह से रखेंगे और यहाँ पे हम लोग अपना जो निशान है उसको मिलाएँगे अपने पेट के निशान से इस तरह से, क्योंकि ये हमारा बस पॉइंट है, ठीक है? और फिर इस तरह से रख के हम स्टिचिंग लगाएँगे यहाँ पे। इस तरह से हम पकड़ेंगे अपने पेट को और यहाँ से हम लोग स्टिचिंग लगाएँगे इस तरह से। आपकी स्टिचिंग जो है वो पेट के ऊपर आनी चाहिए। और ये यहाँ पे लग चुकी है हमारी स्टिचिंग। अब मैं इसको निकालती हूँ। आप देख सकते हो हमारी पेट जो है वो फिनिशिंग के साथ लग चुकी है। अब जब आप इसको सीधा करोगे तो ये इस तरह से आएगा, ठीक है? अब चारों जो हमारी डाट है, चारों डाट में हम लोग इसी तरह से स्टिचिंग लगाएँगे और हमारे जो पेड़ है उसको हम लोग सेट कर लेंगे। हमने दो डाट में स्टिचिंग लगा दिया है और हमारी पेड़ जो है इस तरह से स्टिच हो चुकी है। अब हमारे दो डाट और बाकी है तो इसमें भी हम लोग उसी तरह से लगा लेंगे स्टिचिंग। और आपको ध्यान रखना है कि आपकी जो स्टिचिंग है वो पेट के ऊपर आनी चाहिए, ठीक है? और ये जो आपका और डाट है वो एक ही तरफ़ होना चाहिए। आप चाहे इस तरफ़ से करना चाहो या इस तरफ़ तो आपकी डाट एक ही तरफ़ होना चाहिए, ना कि इधर उधर मुड़ना चाहिए। और आप जब स्टिचिंग लगाओ पेड में तो आपको बस इस बात का ख्याल रखना है कि आपकी जो स्टिचिंग है सॉरी आपके जो पेड है वो इधर उधर हिलनी नहीं चाहिए, एक ही जगह पे होनी चाहिए। हिलेगी तो फिर आपकी फिटिंग अच्छे से नहीं आएगी क्योंकि वो आपके हो सकता है कि बस में अच्छे से ना बैठे तो इसलिए आपको अपने पेट को बिल्कुल हिलाना नहीं है। नॉर्मली आपको स्टिच करना है इजी इजी यानी आराम आराम से। अब यहाँ पे आर्म होल साइड मेरा बचा हुआ है तो मैं वहाँ पर भी और स्टिचिंग लगा लेती हूँ। और ये मेरी लास्ट स्टिचिंग थी और ये बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है और मेरी पेट जो है वो बिल्कुल अच्छे से लग चुकी है।
मैं आप सबको दिखाती हूँ। ये आप लोग देख सकते हो कि ये जो Stitching है हमारी पूरी लग चुकी है और ये बिल्कुल यहाँ पे अच्छे से सेट हो चुका है। अब हमने इसको सीधा कर लिया है क्योंकि इस तरह से इस तरह करके हमने Stitching लिया था तो ये उल्टा था, अभी ये सीधा हो चुका है। ये अंदर को आएगा हमारे अंदर साइड, ठीक है। और इसके ऊपर में हम हमारा जो मेन फैब्रिक है उसको हम लोग लगाएँगे। तो ये मेन फैब्रिक है और इसमें भी मैंने चार डार्ट जो है वो मैंने लगा लिया है। और यहाँ पे आपको जब आप मेन फैब्रिक पे डार्ट लगाए तो आपको बिल्कुल बराबर से लगाना है, यानी जितना आपने अस्तर में लगाया था, ताकि ये बिल्कुल आपके अस्तर के डार्ट में ही अच्छे से बैठ जाए, ठीक है। इस तरह से इधर उधर नहीं होना चाहिए। यहाँ पे भी देख सकते हो आप लोग, ये बिल्कुल इसके बराबर में ही मैंने लगाया हुआ है। इसी तरह से आपको भी लगाना है। अब हमें क्या करना है, आप सबसे पहले तो हम लोग इसकी कच्ची Stitching ले लेंगे चारों तरफ से। उसके बाद फिर मैं आपको बताती हूँ कि आपको करना क्या है। आप लोग देख सकते हो कि यहाँ मैंने चारों तरफ से इसको कच्ची Stitching कर लिया है, यानी मेन फैब्रिक के साथ इसको अटैच कर लिया है। अब हम लोग क्या करेंगे फ्रेंड्स, बिल्कुल यहाँ पे पास में देखिए, बिल्कुल यहाँ पे हम लोग अभी Stitching लगाएँगे इसके ऊपर से और ये बिल्कुल भी नहीं दिखेगा और ये फिनिशिंग के साथ यहाँ पे बैठ जाएगा। बस आपको इस बात का ख्याल रखना है कि अभी आपको आपकी Stitching को आपको पेट के ऊपर नहीं लगाना है, ठीक है। पेट के एकदम नीचे से ही लगाना है, यानी पेट में आपको टच नहीं करना है आपकी Stitching को। अगर आप टच करोगे तो फिर वो दिखेगा कि आपने पेड़ लगाया हुआ है, इसलिए हम लोग पेट में टच नहीं करेंगे अपनी Stitching को। तो मैं यहीं तक Stitching लगाऊँगी क्योंकि इसके बाद से मेरा पेड़ आ जाएगा Stitching में, नहीं तो इसलिए सभी पार्ट्स में हम लोग इसी तरह से लगाएँगे Stitching. सो फ्रेंड्स, हमारी जो पेड़ है वो बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है लग के। आप लोग देख सकते हो कि हमने यहाँ पे Stitching डाला हुआ है, ये नहीं दिख रहा है, ठीक है। हल्का सा दिखेगा लेकिन ज्यादा नहीं दिखेगा कि हमने यहाँ पे Stitching किया हुआ है बाहर से भी, यानी ऊपर से भी Stitching किया हुआ है। और इस तरह हमारी जो पेड़ है वो बिल्कुल सेट हो चुकी है, आप लोग देख सकते हो यहाँ पे इस तरह से सेट हो चुकी है। और अगर आ, आप भी इस तरह से लगाना चाहते हैं पेड़ तो लगा सकते हो, क्योंकि इसमें बिल्कुल भी पता नहीं चलता है कि आपने पेट लगाया हुआ है और आपके फोर टक्स का भी पता नहीं चलता। आप लोग देख सकते हो कि बिल्कुल हल्का दिख रहा है, ऐसा लग रहा है कि हमने यहाँ पे कोई डार्ट जो है वो नहीं लगाया हुआ है, पेट भी नहीं लगाया हुआ है। तो इस तरह से आज मैंने आपको पेट लगाना बता दिया कि फोर टक्स में आप किस तरह से पेट लगा सकते हो। तो आपको आई होप कि आपको ये वीडियो जो है अच्छा लगा हो। अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स, और साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिएगा ताकि जो भी नई वीडियो हम अपलोड करेंगे उसकी जानकारी आप तक पहुंचेगी और आप सबसे पहले हमारे वीडियोस को देख पाएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye.